दोस्तों, अगर आपको हिंदी लिटरेचर पढ़ने का शौक है और आप जयशंकर प्रसाद के लेवल का कोई राइटर ढूंढ रहे हो तो मैं आपको सजेशन दूंगा कि आप mohan rakesh को पढ़ो। इनकी जो एक स्टोरी है malve ka Malik, आज इस स्टोरी को हम लोग कवर करेंगे। इसके साथ साथ एक बात और बता देता हूं आपको मैं, हिंदी लिटरेचर में एक मूवमेंट आया था, नई कहानी मूवमेंट। ये mohan rakesh उसी मूवमेंट का पार्ट थे। कहा जाता है कि इन्होंने जो अभी अपनी राइटिंग्स की है वो काफ़ी हद तक इनकी पर्सनल लाइफ से इंस्पायर्ड थी। चलिए शुरू करते हैं, मिलता हूं इस वीडियो के एंड में। कहानी तब की है जब इंडिया और पाकिस्तान की पार्टीशन की साढ़े सात साल बाद कुछ लोग लाहौर से अमृतसर आए हॉकी का मैच देखने। हॉकी का मैच देखना तो एक बहाना था, असली उनका मकसद था अपनी पुरानी गलियों को, बाज़ारों को फिर से देखना। ये वो जगह थी जहां पर इन लोगों ने अपनी पूरी ज़िंदगी निकाली थी और साढ़े सात साल पहले यही जगह उनके लिए पराई हो गई थी। हर सड़क पर उन लोगों को मुसलमानों की कोई ना कोई टोली घूमती हुई मिल जाती थी। ये बात ये साबित करती है कि काफ़ी सारे मुसलमानों ने यहाँ से माइग्रेट नहीं किया था और ये शहर भी कितना बदल गया था। तंग बाज़ारों से गुजरते हुए वो लोग एक दूसरे को पुरानी चीज़ों की यादें दिला रहे थे। एक बोला कि देख फतेहदीना, मिस्री बाज़ार में अब मिस्री की दुकानें पहले से कितनी कम हो गई है। उस नुक्कड़ पर सुक्खी भटियारन की भट्टी थी, अब देख वहाँ पर एक पान वाला बैठता है। ये नमक की मंडी देख लो ना खान साहब, यहाँ की एक एक लाल लाइन नमकीन होती थी कि बस। लाहौर से आए मुसलमानों ने लाल तुर्की टोपियां और तुर्रेदार पगड़ियां पहन रखी थी, जो उस बाजार ने एक अरसे बाद देखी थी। ये वो लोग थे जिन्हें मजबूर होकर इस जगह से जाना पड़ा था। साढ़े सात साल बाद अमृतसर को इतना बदला हुआ देखकर कहीं तो इनकी आंखें चौंक जाती तो कहीं अफसोस छा जाता। वल्लाह, कटरा जयमल सिंह इतना चौड़ा कैसे हो गया? क्या इस तरफ के सबके सब मकान जल गए? यहाँ हकीम आसिफ अली की दुकान थी ना, अब यहाँ पर एक मोची ने कब्जा कर रखा है। और कहीं कहीं तो कुछ ऐसी चीजें सुनाई दे जाती, अरे ये मस्जिद वैसे की वैसे खड़ी है, कहीं इन लोगों ने गुरुद्वारा तो नहीं बना दिया? अब जिस रास्ते भी इन पाकिस्तानियों की टोली गुजरती, वहां के शहर के लोग इनको घूर घूर कर देखते। कुछ लोग अब भी मुसलमानों को आते देखकर रास्ते से हट जाते, जबकि दूसरे आगे बढ़कर उनका स्वागत करते और पूछते कि और बताओ, आजकल लाहौर के क्या हालचाल, अनारकली में अब पहले जितनी रौनक होती है कि नहीं? सुना है शाहलमीर गेट पर बाजार पूरा नया बन गया है और सुना है कि किशन नगर में कोई खास तब्दीली नहीं आई। कहते हैं कि पाकिस्तान में बुर्का बिल्कुल उड़ गया है, क्या ये सही है? ऐसे सवालों में एक आत्मा झलकती थी। लगता था जैसे लाहौर कोई शहर नहीं बल्कि हज़ारों लोगों का सगा संबंधी है, जिसके हाल जानने के लिए लोग बेताब हैं। लाहौर से आए लोग उस दिन पूरे शहर भर के मेहमान थे, जिनसे मिलकर बातें करके लोगों को बड़ी खुशी हो रही थी। वहीं अमृतसर में एक उजड़ा हुआ बाजार था बांसा।
जहाँ बंटवारे से पहले निचले तबके के मुसलमान रहते थे, जहाँ पर ज़्यादातर बांसों और शहतीरों की दुकानें थी जो सबकी सब एक ही आग में जल गई। वो आग अमृतसर की सबसे भयानक आग थी। ऐसा लग रहा था पूरा शहर जल जाएगा। आसपास के मोहल्लों को तो उस आग ने लगभग अपने लपेटे में ले ही लिया था। खैर, किसी तरह आग काबू में आ गई और उसमें मुसलमानों के एक एक घर के साथ हिंदुओं के चार पाँच छः छः घर जलकर राख हो गए। अब साढ़े सात साल में उनमें से कई घरों की इमारतें वापस खड़ी हो गई हैं, मगर जगह जगह पर मलबे के ढेर अब भी मौजूद है। नई इमारतों के बीच में वो मलबे के ढेर एक अजीब सा माहौल बनाते हैं। वो पाकिस्तानी लाहौर में आए थे, उस दिन भी बाज़ार में कोई ख़ास चहल पहल नहीं थी, क्योंकि बाज़ार में रहने वाले ज़्यादातर लोग अपने मकानों के साथ ही शहीद हो गए थे और जो लोग बच के चले गए थे उनमें से शायद किसी में भी लौट कर आने की हिम्मत नहीं रही थी। सिर्फ एक दुबला पतला बुढ़ा मुसलमान उस दिन उस वीरान बाज़ार में आया और वहीं अपनी नई जली हुई इमारतों को देखकर जैसे भूल भुलैया में पड़ गया। बाईं तरफ जाने वाली गली के पास जाकर उसके पैर अंदर मुड़ने को हुए, मगर फिर हिचकिचाकर वहीं बाहर खड़ा रह गया। हिम्मत नहीं हुई होगी। जैसे ही उसे विश्वास हुआ कि ये वही गली है जिसके अंदर वो जाना चाहता है। गली की एक तरफ कुछ बच्चे कीड़ा कीड़ा खेल रहे थे और कुछ ही फासले पर दो औरतें ऊंची आवाज़ में चीखती हुई एक दूसरे को गालियां दे रही थी। सब कुछ बदल गया है, मगर बोलियां नहीं बदली। बुढ़े मुसलमान ने धीमे स्वर में अपने आप से कहा और अपनी छड़ी का सहारा लिए खड़ा रहा। उसके घुटने पजामों से बाहर निकल रहे थे। घुटनों से थोड़ा ऊपर शेरवानी में तीन चार पेबंद लगे थे। गली से एक बच्चा रोता हुआ बाहर आ रहा था। उसने उसे पुचकारा, इधर आओ बेटे, मैं तुझे चिज्जी दूंगा। उसने अपनी जेब में हाथ डालकर उसे देने के लिए कोई चीज़ ढूंढी। बच्चा एक पल के लिए चुप हो गया, लेकिन उसी तरह होठ बिसुर कर रोने लगा। फिर वहीं एक लड़की पीछे पीछे सोलह सत्रह साल की होगी, गली के अंदर दौड़ती हुई आई और बच्चे की बाँह पकड़कर उसे गली में ले चली। बच्चा रोने के साथ साथ अपनी बाँह छुड़ाने के लिए मचलने लगा। लड़की ने उसको अपनी बाहों में उठाकर सटा लिया और उसका मुंह चूमते हुए बोली, चुप कर खसमानू खाने, रोएगा तो वो मुसलमान तुझे पकड़ कर ले जाएगा। कह रही हूँ चुप कर। बुढ़े मुसलमान ने बच्चे को देने के लिए जो पैसा निकाला था बाहर, वो वापस अपनी जेब में रख लिया। सिर से टोपी उतार कर थोड़ा सा खुजलाया सिर को और टोपी को बगल में दबा लिया। उसका गला सूख रहा था, घुटने कांप रहे थे। शायद उसे डर लग रहा था कि इतने सालों बाद लोग उसे किस तरह से लेंगे। उसने गली के बाहर एक बंद दुकान के तख्ते का सहारा लिया और टोपी को फिर से सर पर लगा लिया। गली के सामने जहां पहले ऊंचे ऊंचे शाहतीर रहते थे, वहीं पर अब एक तीन मंजिल का मकान खड़ा था। सामने बिजली के तार पर मोटी मोटी चीलें बिल्कुल जड़ सी बैठी थी। बिजली के खंभे के पास थोड़ी धूप थी और कुछ पल के लिए धूप में उड़ते जर्रों को देखा। उसके मुंह से निकला, या मालिक। तभी एक जवान लड़का चाबियों का गुच्छा घुमाता हुआ गली की तरफ आया। बुड्ढे को वहां खड़ा देखकर उससे पूछा, कहिए मियाँ जी, यहाँ किस लिए खड़े हैं?
बूढ़े मुसलमान को छाती और बाहों में एक हल्की सी कपकपी सी महसूस हुई। उसने अपने सूखे होठों पर जबान फेरी और उस जवान लड़के को ध्यान से देखते हुए बोला, तेरा नाम मनोरी है ना बेटा? उस लड़के ने अपने चाबियों के गुच्छे को हिलाना बंद किया और मुट्ठी में भर लिया। थोड़ी देर देखकर पूछा, आपको मेरा नाम कैसे मालूम? साढ़े सात साल पहले तू इतना सा था, कहकर बुढ़े ने मुस्कुराने की कोशिश की। आप आज पाकिस्तान से आए हैं? हाँ, पहले हम इसी गली में रहते थे, बुढ़े ने कहा। मेरा लड़का चिराग दीन तुम लोगों का दर्जी था। तकसीम से छः महीने पहले हम लोगों ने यहाँ पर अपना मकान बनवाया था। दोस्तों, तकसीम का मतलब है विभाजन से, पार्टीशन से, बंटवारे से छः महीने पहले। ओहो, गनी मियाँ! मनोरी ने चिल्ला कर बोला। हाँ बेटे, मैं तुम लोगों का गनी मियाँ। चिराग और उसकी बीवी बच्चे तो मुझसे मिल नहीं सकते, मगर मैंने सोचा कि एक बार तुम लोगों से मिल लूँ। बुढ़े ने अपनी टोपी उतार कर सिर पर हाथ फेरा और अपने आंसुओं को बहने से रोक रहा था। आप तो काफ़ी पहले शायद यहाँ से चले गए थे ना? मनोरी ने पूछा। हाँ बेटे, मेरी बदकिस्मती थी कि मैं अकेला ही यहाँ से निकल पाया। यहाँ रहता तो मैं भी उसके साथ, कहते हुए उसे एहसास हो गया कि उसे ये बात नहीं कहनी थी। उसने अपनी बात को मुंह में ही रोक लिया और आंखों के नीचे आंसुओं को नीचे बह जाने दिया। छोड़ो गनी मियाँ, अब उन बातों को, क्या रखा है उनमें? मनोरी ने गनी की बाँह थामे। चलो तो मैं तुम्हारा घर दिखाता हूँ। अब पूरी गली में खबर इस तरह फैली कि गली के बाहर एक मुसलमान खड़ा है जो रामदासी के लड़के को उठाने जा रहा था। वो तो उसकी बहन वक्त पर पहुंच गई, उसे ले आई, वरना मुसलमान तो उसे ले गया होता। ये खबर मिलते ही जो लड़कियां, जो औरतें अपने घर के बाहर बैठी हुई थी, वो जल्दी जल्दी अपने घर में चली गई और गली के बाहर खेलते बच्चों को जल्दी जल्दी पुकार कर अपने घर में बुला लिया। मनोरी गनी को लेकर गली में दाखिल हुआ। गली में सिर्फ एक फेरी वाला रह गया था, बाकी सब के सब अंदर जा चुके थे। रखा पहलवान कुएं पर पीपल के पेड़ के नीचे सोया हुआ था। कहने को गली शांत थी, लेकिन घरों में खिड़की दरवाजों के पीछे से कई चेहरे गली में झांक रहे थे। मनोरी के साथ गनी को आते देखकर लोगों में बातचीत शुरू हो गई। दाढ़ी के सारे बाल सफ़ेद हो जाने के बावजूद भी चिराग दीन के बाप अब्दुल गनी को पहचानने में लोगों को दिक्कत नहीं हुई कि ये वही बुड्ढा है जो सालों पहले इस गली में रहा करता था अपने बेटे चिराग दीन के साथ में। वो रहा तुम्हारा मकान। मनोरी ने दूर से मलबे की तरफ इशारा किया। गनी पल भर कर ठिठक कर फटी फटी आंखों से उस तरफ देखता रहा। चिराग और उसके बीवी बच्चों की मौत तो उसने काफ़ी पहले मान लिया था, मगर नया मकान इस शक्ल में देखकर उसको झुरझुरी सी हुई। इसके लिए वो तैयार नहीं था। उसकी जबान पहले से और ज़्यादा सूख गई थी, घुटने और ज़्यादा कांपने लगे थे। ये मलबा, उसने पूछा। अनोरी ने उसके चेहरे के बदले हुए रंग को देखा, उसकी बांह को और थोड़ा पकड़ा, सहारा देकर एक जड़ स्वर में उसको उत्तर दिया, तुम्हारा मकान उन्हीं दिनों जल गया था। गनी छड़ी के सहारे चलता हुआ कांपता कांपता किसी तरह मलबे के पास पहुँचा। मलबे में अब मिट्टी ही मिट्टी थी, जिसमें जहां तहां टूटी जली ईंटें बाहर झांक रही थी। लोहे और लकड़ी का सामान उसमें से कब का बाहर निकाल लिया जा चुका था। बिकता है ना कबाड़ियों के पास, इसलिए। सिर्फ एक जले हुए दरवाजे की चौखट न जाने कैसे बची रह गई। पीछे की तरफ दो जली हुई अलमारियां थी, जिनकी कालिख पर अब सफ़ेदी की हल्की हल्की सी तह उभर आई थी। उस मलबे को पास से देखकर गनी ने कहा, ये बाकी रह गया है। उसके घुटने जवाब दे गए। वो जली हुई चौखट को पकड़कर बैठ गया। एक पल के बाद उसका सिर चौखट से सटा। उसके मुंह से बिलखने की सी आवाज़ आई, हाय ओए चिराग दीना। जले हुए उस किवाड़ का वो चौखट मलबे में सिर निकाले साढ़े सात साल तक खड़ा तो रहा था, लेकिन उसकी लकड़ी पूरी तरह भुरभुरा गई थी। गनी के सिर से छूने से उसके रेशे झड़कर बिखर गए थे। कुछ रेशे गनी की टोपी और बालों पर आ गिरे। उन रेशों के साथ एक कैचुआ भी निकलकर आ गिरा। खिड़कियों से झांकने वाले चेहरों की तादाद और ज़्यादा बढ़ गई थी। और ज़्यादा बातें होने लगी थी कि आज कुछ ना कुछ ज़रूर होगा। चिराग दीन का बाप गनी आ गया है। लोगों को पक्का यकीन था कि पुरानी बातें खुल जाएंगी। ये मलबा गनी को सारी कहानी खुद ब खुद सुना देगा कि शाम के वक्त किस वक्त पार्टीशन से पहले उसका बेटा चिराग ऊपर कमरे में बैठा खाना खा रहा था। जब वो रखा पहलवान, मैंने आपको बताया था ना, उसने उसे नीचे बुलाया और कहा कि वो एक मिनट के लिए उसकी बात सुन ले। वो पहलवान उन दिनों गली का बादशाह था। वहां के हिंदुओं पर उसका दबदबा था। चिराग तो फिर भी एक मुसलमान लड़का था। चिराग ने अपना खाना छोड़कर बीच में नीचे उतर आया। उसकी बीवी जुबैदा ने और उसकी दो लड़कियों ने, किश्वर और सुल्ताना, जो उसकी दो लड़कियां थी, खिड़कियों से नीचे झांकना शुरू किया। चिराग ने जैसे ही कदम बाहर रखा तो पहलवान ने उसकी कमीज का कॉलर पकड़कर उसे अपनी तरफ खींच लिया और गली में गिराकर उसकी छाती पर चढ़ बैठा। चिराग उसका छुरे वाला हाथ पकड़कर चिल्लाया,
अरे रखे पहलवान, मुझे मारता क्यों है? हाय, अरे बचाओ मुझे।
ऊपर से उसकी बीवी जुबैदा और उसकी बेटियां किश्वर और सुल्ताना चिल्लाई चिल्लाते हुए चीखती हुई दौड़ी नीचे की तरफ। यहाँ नीचे रखे ने चिराग की बाह पकड़ बोला, चीखता क्यों है बहन के, तुझे आज मैं पाकिस्तान दे रहा हूं, ले पाकिस्तान। जब तक उसकी बीवी जुबैदा, किश्वर और सुल्ताना जो उसकी बेटियां थी नीचे पहुंची, चिराग को पाकिस्तान मिल चुका था। मतलब रखे ने उसको मार दिया था। आसपास के घरों की खिड़कियां बंद हो गई। लोगों ने ये सब अपनी आंखों से देखा, वो लोग साक्षी थे, लेकिन उन्होंने अपने अपने दरवाजे बंद करके अपने आप को इस चीज से अलग कर लिया। बंद दरवाजों और किवाड़ों के बाहर से जुबैदा और उन दो बेचारी बच्चियों की चीखने की आवाजें आ रही थी, लेकिन किसी की मजाल थी कोई बाहर जाता। रखे पहलवान और उसके साथियों ने उसी रात उन सबको पाकिस्तान दे दिया और उनकी लाशें उस घर में नहीं मिली थी।
बगल में एक नहर थी पानी की, वहाँ पर मिली थी। दो दिन तक उस घर की छानबीन होती रही, जिसका सारा सामान लूटा जा चुका था। न जाने उस घर को किसने आग लगा दी थी। रखे पहलवान ने तब कसम खाई थी कि आग लगाने वाले को ज़िंदा ज़मीन में गाड़ देगा, क्योंकि उस मकान पर नज़र रखकर, सुन रहे हो, उस मकान पर नज़र रख कर के ही उसने चिराग को मारा था। लेकिन आग लगाने वाले का आज तक रखे को पता नहीं चल पाया। अब साढ़े सात साल से रखा उस मलबे को अपनी जायदाद समझता आया है, जहाँ ना तो वो किसी को गाय भैंस बांधने देता है, ना कोई खुमचा लगाने देता है। उस मलबे से बिना उसकी इजाज़त से कोई एक ईंट भी नहीं निकाल सकता। लोग उम्मीद कर रहे थे कि सारी कहानी ज़रूर किसी ना किसी तरह से गनी तक पहुँच जाएगी, किसने उसके बेटे को मारा और बहुत तमाशा होगा। वहाँ गनी नाखूनों से खोद खोद कर मिट्टी को अपने ऊपर डाल रहा था उस घर के मलबे की। दरवाजे की चौखट को बाह में लिए रो रहा था। बोल चिराग दीना, बोल, तू कहाँ चला गया ओए? ओ किश्वर, ओ सुल्ताना, आए मेरे बच्चे ओए, ओ गनी को पीछे क्यों छोड़ गए ओए? वो ऐसा सब बोलकर रो रहा था और भुरभुरे किवाड़ की लकड़ी के रेशे उस पर झड़ते जा रहे थे। वहाँ पीपल के पेड़ के नीचे रखा पहलवान, जिसको किसी ने जगा दिया या वो खुद जाग गया इस बात का पता नहीं, लेकिन उसे ये बात पता चल गई थी कि पाकिस्तान से अब्दुल गनी आया है, अपने मकान के मलबे पर बैठा है, जिसे सुनकर उसके गले में थोड़ा सा झाग उठाया, उसे खांसी आ गई। कुछ लड़कों ने आकर उसे बोला कि गनी अपने मलबे पर बैठा है। और मलबा उसका कैसे है? मलबा हमारा है, मगर वो बैठा है। और बैठा है बैठा है, तू चिलम ला। लड़के ने उससे पूछा, मनोरी ने अगर उसे कुछ बता दिया तो? और मनोरी क्या शामत आई है क्या मनोरी की? कुएँ पर पीपल की कई पुरानी पत्तियाँ बिखरी हुई थी। रखा उन पत्तियों को उठा उठाकर हाथों में मसलता, जब लच्छे ने चिलम पकड़ा दी तो चिलम लगाकर उसने एक कश खींचते हुए पूछा, किसी और से तो बात नहीं हुई गनी की? नहीं। ले। उसने खांसते हुए चिलम लच्छे के हाथ में दी। वहाँ मनोरी गनी की बाहाँ पकड़े मलबे की तरफ़ से आ रहा था। लच्छा उकड़ू होकर चिलम के लंबे लंबे कश खींच रहा था। मनोरी गनी की बाहाँ थामे उससे एक कदम आगे की तरफ़ चल रहा था, जैसे उसकी कोशिश हो कि गनी कुएँ के पास से हुए बिना, रखे को देखे बिना वहाँ से निकल जाए। मगर रखा जिस तरह से बैठा हुआ था, गनी ने उसे दूर से ही देख लिया। कुएँ के पास पहुँचना पहुँचते उसकी दोनों बाहें खुल गई और उसने कहा, रखे पहलवान। रखे ने गर्दन उठाकर आँखें जरा छोटी सी की। एक अजीब सी घबराहट हुई उसे, वो बोला नहीं। अरे रखे पहलवान, मुझे पहचाना नहीं क्या? गनी ने बाहें नीचे करके कहा, मैं गनी हूँ, अब्दुल गनी, चिराग दीन का बाप। पहलवान ने ऊपर से नीचे तक बुड्ढे का जायजा लिया। अब्दुल गनी की आँखों में उसे देखकर एक चमक सी आ गई थी। ऊपर खिड़कियों से लोगों की बातें और ज़्यादा हो गई थी कि अब दोनों आमने सामने आ गए, बात ज़रूर खुलेगी, फिर हो सकता है दोनों में गाली गलौच भी हो। अब रखा गनी को हाथ भी नहीं लगा सकता था, क्योंकि अब वो दिन तो रहे नहीं थे। बड़ा मलबे का मालिक बनता था ना। असल में ना मलबा इसका है, ना गनी का। मलबा तो सरकार की मलकियत है। मखदूद किसी को गाय का खूंटा तक नहीं लगाने देता, आज देखो। और मनोरी, वो भी इतना डरपोक है कि गनी को बता क्यों नहीं दिया कि रखे नहीं उसके बेटे चिरागदीन को और उसके बीवी बच्चों को मारा था। रखा आदमी नहीं, सांड है। दिन भर सांड की तरह गलियों में घूमता फिरता है। गनी ने कुएं की सिल पर बैठकर कहा, देख रखे पहलवान, क्या से क्या हो गया है। भरा पूरा घर छोड़कर गया था और आज यहाँ पर मिट्टी देखने आया हूँ। बस ये घर की ये निशानी रह गई है। तो सच पूछे तो मेरा ये मिट्टी छोड़कर जाने को मन नहीं करता। उसकी आंखें भर गई थी। पहलवान ने अपनी टांगें समेट ली, अंगोछा कुएं की मुंडेर से उठाकर कंधे पर डाल लिया। यानी अपने आंसू पहुंचता हुआ बोला, तुम लोग सब उसके पास थे, सब में भाई भाई जैसी मोहब्बत थी। अगर वो चाहता तो तुम में से किसी के भी घर में छुप सकता था, उसमें भी इतनी समझदारी नहीं थी। रखे ने उसकी बात को बदलने की कोशिश की और पूछा कि पाकिस्तान में तुम लोगों की क्या हाल है? यानी बोला, हाल क्या बताऊं रखे। अपनी छड़ी पर बोझ डालकर झुकता हुआ बोला, मेरा हाल तो मेरा खुदा ही जानता है। चिराग वहाँ होता तो बात कुछ और थी। मैंने उसे कितना समझाया था कि मेरे साथ चला चल, लेकिन वो ज़िद पर अड़ा रहा कि नया मकान छोड़कर नहीं जाऊँगा। अपनी ही गली है, यहाँ क्या खतरा है। भोले कबूतर ने ये तक नहीं सोचा कि गली में भले ही खतरा ना हो, लेकिन बाहर से खतरा आ सकता है। मकान की रखवाली के लिए चारों ने अपनी जान दे दी। रखे उसे तेरा बहुत भरोसा था, कहता था कि रखे के रहते मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता, मगर जब जान जान पर बनाई तो रखे के रोके भी ना रुकी। रखे ने सीधा होने की कोशिश की। उसकी रीढ़ की हड्डी बहुत दर्द कर रही थी, पसीना पसीना हो गया था। उसके मुंह से सिर्फ यही शब्द निकले, हे प्रभु तू ही है, तू ही है। गनी ने जब देखा कि पहलवान के होंठ सूख रहे थे तो उसने उसके कंधे पर हाथ रखकर बोला कि जो होना था सो हो गया रखिया, अब उसे कोई लौटा थोड़ी सकता है। खुदा नेक की नेकी बनाए रखे, बद की बदी माफ़ करे। मैंने आके तुम लोगों को देख लिया, लगता है जैसे चिराग को देख लिया। अल्लाह तुम्हें सेहतमंद रखे। छड़ी के सहारे उठ खड़ा हुआ और चलते हुए उसने कहा, अच्छा रखे पहलवान। वहाँ से चला गया तो गली का माहौल वैसा ही हो गया जैसा उसके आने से पहले था। औरतें नीचे उतर आई, बच्चे गुल्ली डंडा खेलने लगे और यहीं पर यह कहानी ख़त्म होती है दोस्तों।
अब जब आपने ये वीडियो खत्म कर ली है तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा जो मैंने कहानी समझाने की कोशिश की है। मैंने टेक्स्ट पढ़ा है दोस्तों, जो ओरिजिनल टेक्स्ट है। चलिए आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।